नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है। आइए जानते हैं इस वक्त की अपडेट। ओबीसी पर आयोग ने सौंपी रिपोर्ट। साथियों, हाल ही में न्यायमूर्ति रोहिणी आयोग ने ओबीसी के उपवर्गीकरण पर अपनी रिपोर्ट सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय को सौंप दी है। सरकार ने वर्ष 2017 में पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति जी रोहिणी की अध्यक्षता में इस आयोग का गठन किया था। बता दें कि इस आयोग का गठन सरकार द्वारा संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत किया गया था। आयोग का गठन यह जांचने के लिए किया गया था कि ओबीसी के लिए आरक्षण और अन्य लाभ किस हद तक कुछ प्रमुख जाति समूहों के बीच केंद्रित हैं। इसके आधार पर आयोग को केंद्रीय ओबीसी सूची में 2600 से अधिक जाति समूहों के विभाजन का सुझाव देने का काम सौंपा गया था, ताकि इन लाभों को समान रूप से पुनर्वितरित किया जा सके। न्यायमूर्ति रोहिणी पैनल की इस रिपोर्ट को अभी तक सार्वजनिक नहीं किया गया है। गौरतलब है कि आयोग को 12 सप्ताह में अपनी रिपोर्ट सौंपनी थी, लेकिन कोविड महामारी और अन्य तकनीकी कारणों से इस आयोग को 14 बार विस्तार दिया गया था। यह रिपोर्ट ऐसे समय में आई है जब कई राज्य सरकारें अपने अपने अधिकार क्षेत्र में स्वतंत्र जाति आधारित सर्वेक्षणों पर जोर दे रही हैं। आपको बता दें कि पिछड़े वर्ग के लिए 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के तहत किया गया था। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत एक वैधानिक निकाय था। 102वें संविधान संशोधन अधिनियम 2018 के तहत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। साथियों, आपको ज्ञात होना चाहिए कि एनसीबीसी सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए संवैधानिक या किसी अन्य कानून के तहत प्रदान किए गए सुरक्षा उपायों से संबंधित सभी मामलों की जांच और निगरानी करता है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.